हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रोटी से बनने वाली papdi. तो ये papdi बहुत ही चटपटी और चटाकेदार बनती है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बनाते हैं। papdi बनाने के लिए हमने ली है Sham Ki Bachi Hui roti, और आप पराठा भी ले सकते हैं। अगर आपके घर पे पराठा है तो पराठा भी ले सकते हैं। फिर हम इसमें छोटे-छोटे पीस कट कर लेंगे और रोटी के पीसों को आप अपने मन मुताबिक कट कर लें। तो मैंने यहाँ इस तरीके से कट की है। और ये recipe बनाने में हमारी रोटी भी बर्बाद नहीं होती है। Sham Ki Bachi Hui roti से आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने दो कप, कप के बराबर तेल डाला है और तेल जब हमारा गर्म हो जाए तब हम उसमें एक एक करके रोटी के पीस डाल देंगे और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और जब भी आपका चटपटा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से फटाफट पाँच मिनट में ये recipe बनकर तैयार कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी लगेगी। यकीन मानिए, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो हमने यहाँ रोटी को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम बची हुई रोटी को और फ्राई कर लेंगे। और हमें रोटी को अच्छे से ही फ्राई करना है जब तक इसका कलर गोल्डन कलर का ना हो जाए। तो हमने यहाँ बाकी की रोटी भी निकाल ली है अच्छे से फ्राई करके। अब हम एक प्लेट में डालेंगे। तो हमने यहाँ रोटी के चिप्स को इस तरह से रख दिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। और हमने यहाँ प्याज और टमाटर, हरी मिर्च को पहले से ही कट करके रखा है। फिर हम इसमें डालेंगे आलू भुजिया बारीक करके और इसके बाद हमने आलू के चिप्स डाले हैं। नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिक और पिसी हुई लाल मिर्च डालेंगे। और साथ ही हमने ऐड किया है काला नमक, खट्टी मीठी चटनी और इस तरह से हमारी Rotipapdi बनकर तैयार है। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।